दोस्तों, समय आ चुका है सोयाबीन बुआई का और सोयाबीन बुआई से पहले हम कर लेते हैं इसका जर्मिनेशन टेस्ट, यानी कि बीज अंकुरण होता है कि नहीं होता है उसका एक टेस्ट अपने घरेलू स्तर पर कर लेते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि कितने प्रतिशत अंकुरण हो सकता है। इसके दो तरीके बताने वाले हैं हम आपको। पहले तरीके में हम इसके बीज को लेके पानी में डाल के थोड़ी देर के लिए उबालने के लिए छोड़ देते हैं। ये मान के चलो कि सात आठ मिनट के आसपास आँच पे इसको उबालना जारी रखेंगे। जब ये उबल जाए तो गैस को बंद कर लेंगे और इसको बाहर कहीं ले चल के इसका गर्म पानी को बाहर डालना ज़रूरी है। इसके बाद में जो गर्म पानी को अलग करने के बाद जो इसके बीज रहते हैं ना सोयाबीन के, उसमें जहाँ से अंकुरण निकलता है उसको चेक करना है। एक ऐसे ही वीडियो हमने तीन चार साल पहले भी बनाया था, तब आपके काफ़ी क्वेश्चन थे, तो उसी क्रम में हम बताते हैं कि ये कितने प्रतिशत सटीक है। दोस्तों उसके बारे में करते हैं बाद में बात। तो सबसे पहले इसको एक बर्तन में खाली करके देखते हैं कि इसके कितने अंकुरे निकल के आ गए हैं बाहर। जब अंकुरे हम निकाल के देखते हैं तो ये कोई सा भी एक रैंडमली दाना उठा लेना है, या जैसे हमने तो अनगिनत दाने डाल रखे, मान लो आप बीस दाने उठाते हैं या दस दाने उठाते हैं तो उनमें से देखें कि कितने के अंकुरे बाहर आए। कैमरे की नज़र में शायद आपको दिख रहा है नहीं दिख रहा है, लेकिन ये अंकुरा सामने आया, क्योंकि कैमरामैन है नहीं तो बराबर फोकस हम कर नहीं पा रहे हैं, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि अंकुरा आपको दिखा दें। ये देखिए इसका अंकुरा भी बाहर निकल रहा है। तो इसी तरह आप जैसे कि दस बीजों को इकट्ठा करेंगे तो ये देखिए हाथ में अंकुरा निकल के बाहर आ गया, यानी कि ये भी जर्मिनेशन के लिए तैयार हैं। अब इनका रिजल्ट कितने प्रतिशत शोर शॉट आता है इसके बारे में कोई साइंटिफिक बातें भी होती रहती है, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर इस तरह अंकुरे बाहर आ रहे हैं तो ठीक ठाक जर्मिनेशन हो जाता है। बाकी तो अगर आप बाज़ार से बीज ला रहे हैं तो सर्टिफाइड बीज ही लेके आए हैं, लेकिन बहुत सी बार ऐसा भी होता है कि सर्टिफाइड बीज भी अंकुरित नहीं होता है। ये एक तरीका है, इस तरीके से आप इसको अंकुरित दे सकते हैं। दूसरे तरीके में बात करें तो हमें वापस से कुछ सोयाबीन ले लेनी है और इस बार हमें पानी को उबालना नहीं है। आप चाहे तो दाने गिन के ले सकते हैं, चाहे तो दाने ना गिने। उसके बाद इस तरह बर्तन में डालने के बाद आप इसमें ठंडा पानी डाल दें। ठंडा पानी डालने के दो पाँच मिनट बाद में इस तरह पानी को जार के निकाल दें और उसके बाद में इस तरह से जैसे हमने पहले गर्म पानी वाला उधर खाली करे थे, इस बार ठंडे पानी वाला इधर खाली करके देख रहे हैं। इसमें इसमें क्या फ़र्क रहेगा कि आप पहले जिस तरह से दाने उठाए थे इसी तरह से आप इसमें से भी दाने उठा सकते हैं गिन के। उसके बाद में आप देखेंगे कि जितने दाने सिकुड़ चुके हैं, यानी कि जिनके जो ऊपर जो छिलका आता है वो छिलका जितना सिकुड़ गया, यानी कि ऊपर सल वगैरह आ गए हैं, तो वो दाना बहुत जल्दी अंकुरित होगा और वो शोर शोर है कि वो अंकुरित हो ही जाएगा, क्योंकि उसकी कुछ ही मिनट में अंकुरण की प्रोसेस शुरू हो जाती है, जैसे कि ये आपको दिखाई दे रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमने जो टेस्ट कर रहे हैं वो लगभग साठ सत्तर परसेंट अप्रोक्स इसका रिजल्ट आ जाता है कि ये जर्मिनेशन के लिए अनुकूल है। बाकी बहुत सी कंडीशन निर्भर करती है कि जब हम अंकुरण टेस्ट करते हैं, चाहे खेत में भी बो के टेस्ट करते हैं, तो वहाँ पे भी जैसे कि ह्यूमिडिटी कितनी है, किस तरह से हम इसकी बुआई करके देख रहे हैं, वो सारा ही पता आपको तभी चल पाता है जब आप खेत में इसको अच्छी तरह से लगाएंगे। बाकी इस तरह से आप इनको छोड़ देंगे दिन भर के लिए तो शाम को हो सकता है इसके कुछ अंकुरण आपको देखने को मिल जाएं। तो कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा लाइक करें, फॉलो करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमें बताएं कि आप सोयाबीन का जर्मिनेशन टेस्ट अंकुरण कैसे करते हैं। धन्यवाद दोस्तों।